नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि सेंट्रल PWD डिपार्टमेंट में सिविल इंजीनियर्स का जेई पोस्ट पर सिलेक्शन कैसे होता है। तो चलिए एक एक करके देखते हैं कि सेंट्रल PWD में जेई बनने के लिए आपकी qualification क्या होनी चाहिए, एज लिमिट क्या होनी चाहिए और इसके साथ साथ सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, कितने एग्जाम होंगे, एग्जाम कितने नंबर के होंगे और कौन से एग्जाम में निगेटिव मार्किंग होगी और सेंट्रल PWD में जेई बनने के लिए कौन सा एग्जाम देना पड़ेगा, एग्जाम कौन कंडक्ट कराता है, एग्जाम कितने घंटे का होता है और इसके साथ साथ जॉब मिलने के बाद आपको कितनी सैलरी मिल जाएगी। इस वीडियो में हम आपसे एक एक करके फुल इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो की शुरुआत करने से पहले आप सभी से बस छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिए और यदि आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे आगे आने वाली अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। तो सबसे पहले यदि हम CPWD के वर्क की बात करें तो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से जो भी रोडें बनाई जाती हैं उन रोडों का निर्माण करना और इसके साथ साथ रोडों का मेंटेनेंस रखना सेंट्रल PWD का मुख्य वर्क होता है। और सेंट्रल PWD में सिविल इंजीनियर्स के लिए जूनियर इंजीनियर की पोस्ट पर वैकेंसी आती है। यदि आपका इस पोस्ट पर सिलेक्शन होता है तो आप सेंट्रल PWD यानी कि Central Public Work Department में जूनियर इंजीनियर की पोस्ट पर कार्यरत होते हो। और सेंट्रल PWD में जूनियर इंजीनियर बनने के लिए सबसे पहले आपको SSC JE का एग्जाम देना होगा। यदि हम SSC JE के एग्जाम की बात करें तो प्रत्येक ईयर जुलाई और अगस्त के महीने में इसका नोटिफिकेशन आता है और नवंबर में इसका एग्जाम होता है। तो सबसे पहले यदि हम qualification की बात करें तो CPWD में जूनियर इंजीनियर बनने के लिए आपके पास सिविल इंजीनियरिंग में थ्री ईयर या फिर टू ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए। बहुत सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं कि टू ईयर का डिप्लोमा होने के बाद क्या हम SSC JE की पोस्ट पर अप्लाई कर सकते हैं या फिर नहीं। तो यदि आपका टू ईयर का डिप्लोमा है या फिर थ्री ईयर का डिप्लोमा है तो आप SSC JE या फिर किसी भी जूनियर इंजीनियर की पोस्ट पर अप्लाई कर सकते हो जहां पर qualification थ्री ईयर डिप्लोमा रखी गई है। qualification के बाद यदि हम एज लिमिट की बात करें तो मैक्सिमम एज लिमिट 32 ईयर है और एस टी एस सी को 5 ईयर, ओबीसी को 3 ईयर और PWD कैंडिडेट को 10 ईयर की छूट दी जाती है। नेक्स्ट यदि हम सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो टोटल टू एग्जाम होते हैं। पहला सीबीटी टेस्ट होता है, सेकंड रिटन एग्जाम होता है। सबसे पहले यदि हम सीबीटी टेस्ट यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट की बात करें तो यह ऑनलाइन एग्जाम होता है और इस एग्जाम में 150 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें 50 नंबर का question general intelligence and reasoning का होता है और 100 नंबर का क्वेश्चन आपका सिविल इंजीनियरिंग से टेक्निकल का होता है। और फर्स्ट पेपर एग्जाम ड्यूरेशन की बात करें तो टू आवर का होता है और इसके साथ साथ फर्स्ट पेपर में आपकी निगेटिव मार्किंग भी होती है। यदि हम निगेटिव मार्किंग रेशियो की बात करें तो 0.25 की निगेटिव मार्किंग होती है। नेक्स्ट यदि हम सेकंड पेपर एग्जाम की बात करें तो यह एक लिखित परीक्षा होती है यानी कि रिटन एग्जाम होता है और इस एग्जाम में 300 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ड्यूरेशन की बात करें तो टू our होता है। और इसके साथ साथ syllabus की बात करें तो आपसे 300 नंबर के क्वेश्चन टेक्निकल पूछे जाते हैं, यानी कि सिविल इंजीनियरिंग से रिलेटेड 300 क्वेश्चन आपसे सेकंड पेपर में रिटन एग्जाम के रूप में पूछे जाएंगे। और सेकंड पेपर में फर्स्ट पेपर की तरह निगेटिव मार्किंग नहीं होती है।
फर्स्ट और सेकंड पेपर देने के बाद मेरिट लिस्ट बनती है। यदि आपका मेरिट लिस्ट में नाम आता है तो आपका सिलेक्शन हो जाता है। सिलेक्शन होने के बाद यदि हम सैलरी की बात करें तो आपकी स्टार्टिंग सैलरी मिनिमम 46,050 रुपये होगी, यानी कि स्टार्टिंग में लगभग आपको छियालीस हज़ार रुपये आराम से मिल जाएंगे। सो उम्मीद है आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा कि सिविल इंजीनियर का CPWD यानी कि Central Public Work Department में जूनियर इंजीनियर की पोस्ट पर सिलेक्शन कैसे होता है। अभी के लिए बस इतना ही। अपना ख्याल रखिए और अपने मम्मी पापा का अपने से भी ज़्यादा ख्याल रखिए। इसी भाव के साथ आप सभी से विदा लेते हैं। धन्यवाद।